Hey guys, welcome to our channel. If you like the video, तो please like and share and don't forget to subscribe to our channel and comment down all of your questions and suggestions. Thank you.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Parichay में। दोस्तों, भारत के पड़ोसी देश अफगानिस्तान में इन दिनों तालिबान दिनों दिन हिंसा का नया रूप दिखा रहा है और अफगानिस्तान में हिंसा और खून खराबे के वही दृश्य नजर आ रहे हैं जो इस मजहबी हिंसा के कारण विश्व के किसी भी भाग में दिखाई देते हैं। पूरे विश्व में खलीफा का ही राज्य हो ऐसा सपना देखने वाले समूह कई हैं, जिनके कई नाम हैं, पर काम करने का तरीका एक ही है और वो है हिंसा का नंगा नाच। जो अपने मजहब को कबूल ना करना चाहे उसे मौत के घाट उतार दिया जाए। ऐसा ही एक समय था दोस्तों, 3 August से 4 August 2014 का, जब ISIS के आतंकवादियों ने उत्तरी इराक में Sinjar पर हमला कर दिया था और इराक में अल्पसंख्यक समुदाय यजीदियों के शहर पर अपना अधिकार कर लिया था। उस दिन की खौफनाक घटनाओं के बारे में विश्व ने जब जाना तो सारा विश्व भौचक्का रह गया था। मानवाधिकार परिषद में वर्ष 2016 में यजीदियों के खिलाफ ISIS के अपराधों पर एक रिपोर्ट प्रकाशित हुई थी, जिसमें यजीदियों के नरसंहार का वर्णन किया गया था। इसमें लिखा है कि यजीदियों को हत्या, यौन गुलामी, अत्याचार और अमानवीय एवं अपमानजनक व्यवहार तथा जबरन धर्मांतरण के साथ-साथ शारीरिक और मानसिक यंत्रणाएं दी गई थी। उन्हें एक ऐसा जीवन दिया गया था जो उनके लिए मौत के बराबर था। यजीदी बच्चे अपने परिवारों से अलग हो गए थे और यजीदी लड़कियों को ISIS लड़ाकों को सौंप दिया गया था। इस रिपोर्ट में यह भी लिखा गया था कि वर्ष 2016 तक 3200 यजीदी महिलाएं और लड़कियां ISIS की कैद में थीं और उनमें से अधिकतर ISIS द्वारा नियंत्रित सीरिया के क्षेत्रों में थीं। और यह अनुमान लगाना बहुत कठिन था कि कितने यजीदी लड़कों को ISIS की सेना में लड़ने के लिए प्रशिक्षित किया गया था। इस रिपोर्ट में उन स्त्रियों की कहानी है जिन्हें बार-बार ISIS के बाजार में बेचा गया। 18 महीनों तक गुलाम बनी हुई एक महिला ने बताया कि उसे 2 बार बेचा गया। उसने लिखा कि ISIS के हमले से पहले मैं खुश थी, मेरे पति मुझसे प्यार करते थे, हमारे बच्चों को प्यार करते थे और हमारा जीवन बहुत अच्छा था। ISIS ने मुझे एक वर्ष तक बंदी रखा और मैंने अपने पति और अपने बच्चों को हमले वाले दिन से नहीं देखा है। यजीदी धार्मिक प्राधिकरण का कहना है कि जब ISIS ने Sinjar पर हमला किया तो वह उसे नष्ट करने के लिए ही आए थे। दरअसल जब भी मजहबी मानसिकता आती है तो वो नष्ट करने के लिए ही आती है। भारत में अभी तक उस विध्वंस के निशान हैं। वे पहचान नष्ट करना चाहते हैं, जैसा भारत में Ayodhaya, Mathura और काशी की नष्ट की गई थी, जैसे लाल किले की कर दी गई थी और जैसे कुतुब मीनार की कर दी गई थी। वे सब कुछ नष्ट कर कर केवल अंधेरा चाहते हैं। और अगर आप इंटरनेशनल न्यूज़ को फॉलो करते होंगे तो आपको अक्सर ऐसी घटनाएं सुनने को मिल जाती होंगी जब हमारे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान के अंदर हिंदुओं के मंदिर को नष्ट किया जाता है। वहाँ अल्पसंख्यक समुदाय की लड़कियों को अगवा किया जाता है और उन्हें जबरदस्ती धर्म परिवर्तन पर मजबूर किया जाता है। अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों को दोयम दर्जे का नागरिक समझा जाता है और उन्हें कोई भी सरकारी नौकरी करने नहीं दी जाती है। उन्हें सिर्फ नालियां साफ करने का काम दिया जाता है। दोस्तों, जो कुछ भी तीन और चार August के दिन हुआ वो भारत में भी होता आया है। इस तरह की मानसिकता भारत को भी सदियों से छलनी कर रही है और इस मानसिकता ने भारत भूमि पर कदम केवल विध्वंस करने के लिए ही रखा था। आज वैसे तो मजहबी और कबीलाई मानसिकता के उस वहशीपन को याद करने का दिन है जब उसने निर्दोष यजीदियों को नष्ट करने के लिए हर संभव कदम उठाए थे। और दोस्तों, ये ज़रूरी नहीं है कि यह मानसिकता केवल दूसरे धर्मों के लोगों को ही नुकसान पहुंचाती है। जब इस मानसिकता वाले लोगों को कोई और धर्म के लोग नहीं मिलते तो वो अपने ही धर्म के लोगों को भी निशाना बनाने से नहीं चूकते। और इसीलिए आप देखेंगे कि अफगानिस्तान के अंदर लगातार आत्मघाती हमले हो रहे हैं, मस्जिदों के अंदर बॉम्ब ब्लास्ट किए जा रहे हैं, जिसमें कि अमेरिका के निकलने के बाद हजारों लोगों की मौत अभी तक हो चुकी है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं कि आखिर तीन और चार August को हुआ क्या था और यजीदी लोग कौन लोग होते हैं। अनूठी धार्मिक मान्यताओं के कारण यजीदियों को अक्सर गलत ढंग से शैतान के उपासक कह दिया जाता है। पारंपरिक रूप से यजीदी उत्तर पश्चिमी इराक, उत्तर पश्चिमी सीरिया और दक्षिण पूर्वी तुर्की में छोटे-छोटे समुदाय में रहते हैं। उनकी मौजूदा संख्या का सटीक अनुमान लगाना तो मुश्किल है, हालांकि आंकलनों के मुताबिक उनकी तादाद सत्तर हजार से लेकर पाँच लाख तक की है। अपमान, उत्पीड़न और डराए जाने से पिछली एक सदी में इनकी तादाद में भारी गिरावट आई है। द्रूज जैसे अन्य अल्पसंख्यक धर्मों की तरह ही कोई भी धर्मांतरण करके यजीदी नहीं बन सकता। सिर्फ इस धर्म में पैदा होकर ही यजीदी बना जा सकता है। यजीदियों पर अत्याचार उनके नाम की वजह से हुई गलतफहमी के कारण है। Islamic State जैसे चरमपंथी समूहों को लगता है कि यह धर्म उमैयद राजवंश के दूसरे खलीफा और मुसलमानों में बेहद लोकप्रिय शासक यजीद इब्न मुआविया से निकला है। हालांकि शोध से पता चलता है कि यजीदियों का यजीद या ईरान शहर यज़्द से कोई लेना देना नहीं है। उनका संबंध फारसी भाषा के इजिद से है, जिसके मायने फरिश्ता या देवता है। इजिदिस के मायने हैं देवता के उपासक और यजीदी खुद को भी यही कहते हैं। यजीदियों की कई मान्यताएं क्रिश्चियनिटी से मेल खाती हैं। वे बाइबल और कुरान दोनों को मानते हैं, पर उनकी ज़्यादातर परंपराएं मौखिक हैं। उनकी बहुत सी मान्यताएं मुसलमानों और ईसाइयों से मिलती जुलती हैं। मान्यताओं में गोपनीयता को लेकर यह गलतफहमी भी है कि जटिल यजीदी धर्म पारसी धर्म से जुड़ा है। यजीदी भी सूर्य की उपासना करते हैं और उनकी कब्रों का मुंह भी पूर्व दिशा में होता है। पादरी पवित्र जल से बच्चों का धर्म संस्कार करते हैं। शादियों में पादरी रोटी को दो हिस्सों में तोड़कर पति पत्नी को देते हैं। लाल जोड़ा पहने दुल्हनें ईसाइयों के चर्च में जाती हैं।
दिसंबर में यजीदी तीन दिन का उपवास करते हैं और पादरी के साथ शराब पीकर उपवास तोड़ते हैं। 15 से 20 सितंबर के बीच मोसुल के उत्तर में स्थित लालेश में वो शेख आदि की दरगाह पर सालाना इकट्ठा होते हैं और नदी में नहाते हैं। वे जानवरों की कुर्बानी भी देते हैं और बच्चों का खतना भी कराते हैं। वे अपने ईश्वर को याजदान कहते हैं और उन्हें इतना ऊपर मानते हैं कि उनकी सीधी सीधी उपासना भी नहीं करते हैं। उन्हें सृष्टि का रचयिता माना जाता है, लेकिन रखवाला नहीं। याजदान से सात महान आत्माएँ निकलती हैं, जिनमें मयूर एंजल, जिसे कि मलक ताउस कहा जाता है, सबसे महान है। उन्हें दैविक इच्छाएँ पूरा करने वाला माना जाता है। ईसाइयत के शुरुआती दिनों में मयूर पक्षी को अमृतत्व का प्रतीक माना जाता था। मलक ताउस को भगवान का ही दूसरा रूप माना जाता है, इसलिए यजीदियों को एकेश्वरवादी भी माना जाता है। यजीदी दिन में पाँच बार मलक ताउस की उपासना करते हैं। मलक ताउस का एक अन्य नाम शायतन भी है, जिसका अरबी में मतलब शैतान है और इसी वजह से उनकी छवि शैतान के उपासक की बन गई है। और दोस्तों, इसी वजह से अन्य सुन्नी आतंकवादी संगठन उनको लगातार हमले करके निशाना बना रहे हैं। दोस्तों, जब तीन August के दिन आईएसआईएस ने यजीदियों के ऊपर हमला किया और उनके क्षेत्र के ऊपर कब्जा कर लिया तो बहुत सारे यजीदी लोग अपनी जान बचाकर पहाड़ों में जाकर छुप गए। पर कुछ ऐसे दुर्भाग्यशाली लोग भी थे जो कि भाग नहीं पाए, जिनको कि समय पर सूचना नहीं मिली थी। और इन्हीं लोगों को आईएसआईएस ने अपना बंधक बना लिया। उन्होंने तीन August से पंद्रह August तक इन लोगों को बंधक बनाए रखा। साथ ही इनको कुछ विकल्प दिए गए। इनको बोला गया कि या तो तुम इस्लाम को कबूल कर लो या हम तुम्हें मार देंगे। ऐसा कहा जाता है दोस्तों कि उन्होंने आदमियों को कई बार गोली मारकर मार दिया और उनके मरने के बावजूद उन्होंने इनके सिरों को धड़ से अलग कर दिया। और जो भी लड़के थे, उनको आईएसआईएस के साथ लड़ने के लिए ट्रेन किया गया। जो लड़कियाँ थीं, उनको बाजार में बेच दिया गया। औरतों को भी अपना गुलाम बनाकर अपने पास रख लिया गया। दोस्तों, इस सबसे जो औरतें बचकर निकल गईं, उन्होंने ऐसी कहानियाँ बताई हैं और अगर आप उन कहानियों को सुनेंगे तो आपको विश्वास नहीं होगा कि आप आज इस आधुनिक युग में जी भी रहे हैं या नहीं। और ऐसी ही एक कहानी है नादिया मुराद की, जो कि किसी तरह से आईएसआईएस के चंगुल से बचकर निकल गईं और उन्होंने अपनी कहानियाँ सुनाई। नादिया मुराद को Islamic State कहने वाले सुन्नी चरमपंथियों ने अगवा कर लिया था। कई महीनों की यौन प्रताड़ना झेलने के बाद वह किसी तरह से उनके चंगुल से भागने में सफल रही और अब दुनिया को यजीदियों पर हो रहे जुल्म की कहानियाँ सुना रही हैं। कथित Islamic State के चरमपंथियों के आने से पहले वो अपनी माँ और भाई बहनों के साथ उत्तरी इराक के Sinjar के पास कोचू गाँव में रहती थी। उसके गाँव में अधिकतर लोग खेती पर निर्भर करते थे। वो तब छठी कक्षा में पढ़ती थी।
उसके गांव में कुल मिलाकर 1700 लोग रहते थे और सभी लोग शांति से अपना जीवन बिता रहे थे। उन्हें हमले से पहले किसी भी तरह की चेतावनी नहीं मिली थी। 3 August 2014 की बात है जब आईएस ने यजीदियों पर हमला कर दिया। कुछ लोग माउंट Sinjar पर भाग गए, लेकिन उसका गांव इस सबसे बहुत दूर था। वो भागकर कहीं भी नहीं जा सके। उन्हें 3 से 15 August तक बंधक बनाकर रखा गया। खबरें आने लगी थीं कि उन्होंने 3000 से ज़्यादा लोगों को कत्ल कर दिया है और लगभग 5000 महिलाओं और बच्चों को अपने कब्जे में ले लिया है। यजीदी पूरी तरह से घिर चुके थे। उन्हें चेतावनी दी गई कि दो दिन के अंदर अपना धर्म बदल लें। नादिया आगे बताती है कि 15 August को मैं अपने परिवार के साथ थी। हम बहुत डरे हुए थे क्योंकि हमारे सामने जो घटा था उसको लेकर हम भयभीत भी थे। उस दिन आईएसआईएस के लगभग हजार लड़ाके गांव में घुसे। वे हमें स्कूल में ले गए। स्कूल दो मंजिला था। पहली मंजिल पर उन्होंने पुरुषों को रखा और दूसरी मंजिल पर महिलाओं और बच्चों को। उन्होंने हमारा सब कुछ छीन लिया, मोबाइल, पर्स, पैसा, जेवर, सब कुछ। मर्दों के साथ भी उन्होंने ऐसा ही किया। इसके बाद उनका नेता जोर से चिल्लाया, जो भी इस्लाम धर्म कबूल करना चाहता है कमरा छोड़कर निकल जाए। हम जानते थे कि जो कमरा छोड़कर जाएंगे वो भी मारे जाएंगे, क्योंकि वो नहीं मानते कि यजीदियों से इस्लाम कबूल करवाने वाले असली मुसलमान हैं। वो मानते हैं कि यजीदियों को इस्लाम कबूल करना चाहिए और फिर मर जाना चाहिए। महिला होने के नाते हमें यकीन था कि वे हमें नहीं मारेंगे और हमें जिंदा रखेंगे और हमारा इस्तेमाल कुछ और चीज़ों के लिए करेंगे। जब वो मर्दों को स्कूल से बाहर ले जा रहे थे तो सही सही तो पता नहीं था कि किसके साथ क्या हो रहा था, लेकिन हमें गोलियां चलने की आवाज़ें लगातार आ रही थीं। हमें नहीं पता था कि कौन मारा जा रहा था या कौन नहीं। मेरे भाई और दूसरे लोग मारे गए थे। वो ये नहीं देख रहे थे कि कौन बच्चा है और कौन जवान और कौन बूढ़ा। कुछ दूरी से हम देख सकते थे कि वो लोगों को गांव के बाहर ले जा रहे थे। लड़ाकों ने एक व्यक्ति से एक लड़का छीन लिया। बाद में उन्होंने उसे स्कूल में छोड़ दिया और उस लड़के ने हमें बताया कि लड़ाकों ने किसी को नहीं छोड़ा है और सभी को मार दिया है। जब उन्होंने लोगों को मार दिया तो वो हमें एक दूसरे गांव में ले गए। तब तक रात हो गई थी और उन्होंने हमें वहाँ स्कूल में रखा। उन्होंने हमें तीन ग्रुप में बांट दिया था। पहले ग्रुप में युवा महिलाएं थीं, दूसरे में बच्चे और तीसरे ग्रुप में बाकी महिलाएं थीं। हर ग्रुप के लिए उनके पास अलग अलग योजनाएं थीं। बच्चों को वो प्रशिक्षण शिविर में ले गए। जिन महिलाओं को उन्होंने शादी के लायक नहीं माना उन्हें मार दिया गया। इसमें मेरी माँ भी शामिल थी। रात को वो हमें मोसुल ले गए। हमें दूसरे शहरों में ले जाने वाले ये वही लोग थे जिन्होंने मेरे भाइयों और मेरी माँ को कत्ल किया था। वो हमारा उत्पीड़न और हमारे साथ ज्यादतियाँ कर रहे थे।
वो हमें मोसुल के इस्लामिक कोर्ट में ले गए, जहां उन्होंने हर महिला की तस्वीर ली। हर तस्वीर के साथ एक फ़ोन नंबर होता था। ये फ़ोन नंबर उस लड़ाके का होता था जो उसके लिए जिम्मेदार होता था। तमाम जगह से आईएसआईएस के लड़ाके इस्लामिक कोर्ट आते और तस्वीरों को देखकर अपने लिए लड़कियां चुनते। फिर पसंद करने वाला लड़ाका उस लड़ाके से मोलभाव करता जो उस लड़की को लेकर आया था। फिर वह चाहे उसे खरीद ले, किराए पर ले या अपनी जान पहचान वाले को तोहफे में दे दे। मैंने उस व्यक्ति के पैर पड़े और उससे बार बार गिड़गिड़ाकर अपने आप को माफ़ करने के लिए कहा। मैं गिड़गिड़ाती रही, लेकिन मेरी एक बात भी उसने नहीं सुनी। एक हफ्ते बाद मैंने भागने की कोशिश की। वे मुझे फिर से कोर्ट में ले गए और सजा के तौर पर मेरे साथ बहुत सारी ज्यादती की गई। तीन महीने तक मेरा यौन उत्पीड़न होता रहा। इस इलाके में चारों तरफ आईएसआईएस के लड़ाके ही फैले हुए थे, तो इन महीनों में मुझे भागने का कोई मौका नहीं मिला। एक बार मैं एक पुरुष के साथ थी, वो मेरे लिए कुछ कपड़े खरीदना चाहता था क्योंकि उसका इरादा मुझे बेच देने का था। और जब वो इसके लिए दुकान पर गया, मैं घर पर अकेली थी और मौका देखकर मैं वहां से भाग निकली। मैं मोसुल की गलियों में भटक रही थी। मैंने एक मुस्लिम परिवार का दरवाज़ा खटखटाया और उन्हें अपनी आपबीती सुनाई। उन्होंने मेरी मदद की और मुझे किसी तरह से Kurdistan की सीमा तक पहुंचाया। शरणार्थी शिविरों में किसी ने भी मेरी आपबीती नहीं पूछी। मैं दुनिया को बताना चाहती थी कि मेरे साथ क्या हुआ था और वहाँ बाकी महिलाओं के साथ भी क्या हो रहा था। मेरे पास कोई पासपोर्ट नहीं था, किसी देश की नागरिकता नहीं थी। मैं कई महीनों तक अपने दस्तावेज पेश करने के लिए इराक में रुकी रही। उसी वक्त जर्मन सरकार ने वहां से हजार लोगों की मदद करने का फैसला किया। मैं उन हजार लोगों में से एक थी। फिर अपना इलाज कराने के दौरान एक संगठन ने मुझसे कहा कि क्या मैं संयुक्त राष्ट्र में जाकर अपनी आपबीती सुना सकती हूँ, और इस तरीके से नादिया मुराद की वो कहानी बाहर निकल कर आई जिसको सुनकर सभी लोग सोचने पर मजबूर हो गए। दोस्तों, यह तो थी केवल एक कहानी एक लड़की की। ऐसी ना जाने कितनी हजारों कहानियां थीं जो कि वो औरतें और वो बच्चे अपनी किसी को बता नहीं पाए, क्योंकि कुछ लोग किसी और भगवान की पूजा करते हैं तो उनको मार देना चाहिए। इस तरह की सोच हमारी दुनिया को बहुत पीछे लेकर जा रही है। दोस्तों, आज जब वक्त है कि हमें आगे बढ़कर तकनीकी रूप से और सक्षम होना चाहिए, वहीं दुनिया को गरीबी और भुखमरी से निजात दिलाने में मदद करनी चाहिए। कुछ लोग इस दुनिया को पीछे लेकर जाना चाहते हैं और इसमें दुख की बात यह है दोस्तों कि यह सब होता है धर्म के मामले में, जहां धर्म इसलिए होता है कि लोगों को गलत काम करने से रोका जा सके, वहीं ये लोग उसका बहाना लेकर गलत काम करते हैं।
तो दोस्तों, यह था मेरा आज का वीडियो तीन और चार August को हुए यजीदी नरसंहार के बारे में। इस नरसंहार ने कितनी जिंदगियों को बर्बाद कर दिया, इसके बारे में आज तक कोई सही आंकड़े निकलकर सामने नहीं आए हैं। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आने वाले समय में इन लोगों को न्याय मिले। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कल फिर एक नया वीडियो लेकर आप सबसे मिलता हूं। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you very much.